वैसे ये तो मुझे पता था कि राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा से पाकिस्तान को दिक्कत होगी, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि पाकिस्तान की सरकार इतने ऑफिशियल तरीके से एक बयान जारी करके इसकी निंदा करेगी। जरा समझते हैं पाकिस्तान ने क्या कुछ कहा है अपनी निंदा में, क्योंकि इनके खुद के यहाँ जब मंदिर तोड़े जाते हैं तब इनको दिखाई नहीं देता। इनके खुद के यहाँ जब हिंदू की बच्चियों को किडनैप किया जाता है, अगवा किया जाता है, तब इनको दिखाई नहीं देता। इनके खुद के यहाँ जब माइनॉरिटीज को एक्सप्लॉइट किया जाता है, उनका शोषण किया जाता है, तब इनको दिखाई नहीं देता। इनके खुद के यहाँ की जनता जब भुखमरी से मर रही होती है, आटे दाल के लिए तड़प रही होती है, तब ये लोग कुछ नहीं कहते। लेकिन भारत में खुद के पैसे से जब राम मंदिर बनाया जा रहा है तब इन लोगों को बड़ी दिक्कत होती है। खुद के पैसे से यहाँ पर कहना इसलिए जरूरी है क्योंकि पाकिस्तान वो देश है जो कि भीख मांगने को भी एक अचीवमेंट दिखाता है। जब इसको कहीं से भीख मिल जाती है, खैरात मिल जाती है, तब ये बढ़ चढ़कर बताता है कि देखिए यहां से हमको इतना पैसा आवंटित हो गया है। तो जो देश सिर्फ भीख मांगकर जीना जानता हो वो आखिर क्या ही समझेगा किसी एक नई इस तरह के धरोहर के जीवित होने को लेकर। देखिए, पाकिस्तान ने राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा की निंदा करी है। पाकिस्तानी विदेश मंत्रालय ने एक बयान जारी कर कहा है कि हम अयोध्या में राम मंदिर के उद्घाटन की निंदा करते हैं। यह मंदिर बाबरी मस्जिद को तोड़कर बनाया गया है। ध्वस्त मस्जिद की जगह पर बना मंदिर आने वाले समय में भारतीय लोकतंत्र के माथे पर कलंक की तरह बना रहेगा। भारत में बढ़ती हिंदुत्व विचारधारा धार्मिक सद्भाव और क्षेत्रीय शांति के लिए एक बड़ा खतरा है। ऐसा करके भारत मुस्लिमों को दरकिनार करने की कोशिश कर रहा है। राम मंदिर में रामलला की मूर्ति स्थापना के बाद सोमवार को पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय ने बयान जारी कर बाबरी मस्जिद विध्वंस की जगह पर राम मंदिर के उद्घाटन की कड़ी निंदा करते हुए कहा कि उन्मादी भीड़ ने 6 दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे को सदियों पुरानी मस्जिद को ध्वस्त कर दिया था। ये निंदनीय है कि न सिर्फ भारत की सबसे बड़ी अदालत ने इस घटना के जिम्मेदार लोगों को बरी कर दिया, बल्कि उसी जगह पर राम मंदिर निर्माण की मंजूरी भी दे दी। बयान में कहा गया कि इकतीस सालों के इन घटनाक्रमों का नतीजा राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा है, जो भारत में बढ़ रहे बहुसंख्यवादी का संकेत है। ये भारतीय मुसलमानों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक हाशिए पर पहुंचाने के लिए चल रही कोशिशों में से एक बहुत ही महत्वपूर्ण पहलू है। पाकिस्तान ने अपने बयान में कहा कि ध्वस्त की गई मस्जिद की जगह पर मंदिर का निर्माण सदियों तक भारत के लोकतंत्र पर धब्बा रहेगा। भले ही वाराणसी की ज्ञानवापी मस्जिद और मथुरा की शाही ईदगाह मस्जिद सहित देश में कई मस्जिदों की संख्या बढ़ रही हो, लेकिन उन पर भी ढहाए जाने का खतरा तो मंडरा ही रहा है। बयान में कहा गया कि 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने महत्वपूर्ण फैसला देकर राम मंदिर के निर्माण का रास्ता साफ किया था। कोर्ट की पांच जजों की पीठ ने केंद्र को निर्देश दिए थे कि वह अयोध्या में मस्जिद निर्माण के लिए सुन्नी वक्फ बोर्ड को पांच एकड़ की जमीन दे। भारत में बढ़ रही हिंदुत्व की विचारधारा से देश के धार्मिक सौहार्द और क्षेत्रीय शांति को खतरा भी है। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय ने अपने बयान में उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्रियों पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा कि दो प्रमुख भारतीय राज्य उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्रियों ने बाबरी मस्जिद के विध्वंस और राम मंदिर के उद्घाटन को पाकिस्तान के कुछ हिस्सों पर दोबारा कब्जा करने की दिशा में पहला कदम बताया।
अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को भारत के बढ़ते इस्लामोफोबिया, हेट स्पीच और हेट क्राइम पर ध्यान देना चाहिए। संयुक्त राष्ट्र और अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठनों को भारत में बढ़ रहे इस्लामोफोबिया और हेट स्पीच की घटनाओं पर ध्यान देना ही चाहिए। संयुक्त राष्ट्र और अन्य संबंध अंतर्राष्ट्रीय संगठनों को भारत में जिस तरीके से इस्लामिक हेरिटेज को खत्म किया जा रहा है उसको बचाने के लिए अपनी भूमिका निभानी चाहिए। पाकिस्तान एक तरह से भारत सरकार से आह्वान करता है कि वे मुस्लिम और अपने उनके धार्मिक स्थानों सहित धार्मिक अल्पसंख्यकों की सुरक्षा सुनिश्चित करें। इससे पहले आपको ये जानकर भी हैरानी होगी कि पाकिस्तान से अयोध्या तीन नदियों का जल भी लाया गया था। दरअसल भगवान राम का पाकिस्तान की तीन पवित्र नदियों से जलाभिषेक किया गया है। बीस जनवरी को पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर से तीन नदियों का जल अयोध्या लाया गया था। कर्नाटक के बेंगलुरु में रहने वाले मंजुनाथ शर्मा ने तीनों पवित्र नदियों के जल को श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट को सौंपा था। मंजुनाथ जैव शारदा कमेटी के सदस्य हैं। मंजुनाथ शर्मा ने बताया कि भारत देश में गंगा, यमुना, गोदावरी, सरस्वती, नर्मदा, सिंधु और कावेरी इन सात नदियों का काफी महत्व है, जिसका वर्णन पुराणों में ही मिलता है। सरस्वती, सिंधु और कावेरी पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर प्रांत में है। इन नदियों का जल लेकर अयोध्या आया हूं, जिसे ट्रस्ट को सौंप दिया गया है। अब देखिए, भारत में तो प्राण प्रतिष्ठा एक बहुत बड़ा समारोह है, लेकिन पाकिस्तान जिस समय अल्पसंख्यकों की बात कर रहा है, हेरिटेज को बताने बचाने की बात कर रहा है, तो मुझे ऐसा लगता है कि इस समय पाकिस्तान को खुद के देश पर ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है, क्योंकि अगर ऐसा नहीं हुआ तो आने वाले समय में उसको फिर से भीख मांगना कंटिन्यू करना पड़ेगा। मेरे वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।